जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे Aadhaar card recruitment 2024 के बारे में। UIDAI recruitment फरवरी 2024 की ये बात है। इसके अलावा यहाँ पे ये सेक्शन ऑफिसर और क्लर्क के पदों पे निकली हुई है। टेन ट्वेल्थ अगर आपने कर रखा है तो आप आवेदन कर सकते हो। यहाँ पे अगर इसमें सैलरी की बात करूँ तो सैलरी यहाँ पे इसमें अच्छी खासी मिलती है, पच्चीस तीस हज़ार के अराउंड यहाँ पे सैलरी रहती है स्टार्टिंग दो साल की, और उसके बाद में टी ए अलाउंसेज के बाद में आपकी ये सैलरी इंक्रीज हो जाती है। ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ट्वेल्थ में अपीयरिंग हो, यानी कि ट्वेल्थ क्लास में हो, तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो, या फिर ग्रेजुएट हो तो भी आप दोनों वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे UIDAI recruitment 2024 के बारे में। आधार कार्ड विभाग में ये वैकेंसी है। इसके अलावा ये वैकेंसी दो तरह की वैकेंसी है, सेक्शन ऑफिसर और क्लर्क के पदों पर पंद्रह सौ और चार हज़ार पिचहत्तर करीब यहाँ पे ये वैकेंसी। इसके अलावा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे पाँच हज़ार पाँच सौ के करीब है और ये वैकेंसीज ऑल ओवर इंडिया बारहवीं क्लास अगर आपने पास कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हो। जो अंतिम तिथि इसमें लिखी हुई है सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस यहाँ पे, और ये वैकेंसी हर साल निकलती है, ये ध्यान रखना आप, सेक्शन ऑफिसर की और क्लर्क पदों पे ये वैकेंसी अभी यहाँ पे 2024 की ये है। इसके अलावा ये वैकेंसी कैसे क्या अप्लाई करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ध्यान रखना। ये वैकेंसी में जो वेतनमान है छब्बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलेगा स्टार्टिंग के दो साल, उसके बाद में टी ए डी अलाउंसेज मिला के ये बढ़ जाएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ अनुभाग अधिकारी का वेतन, तो उसका वेतन यहाँ पे बयालीस हज़ार के करीब होता है, टी ए डी अलाउंसेज मिला के उनतीस हज़ार बेसिक वेतन इसका होता है। इसके अलावा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है वो सारे यहाँ पे इसमें लिखे हुए, तो वो भी आपका यहाँ पे ध्यान रखना, बनवा लेना। जो आपके नोट नोटिस में ये जो डॉक्यूमेंट्स लिखे हुए वो अगर बनवाए हुए नहीं है तो बनवा लेना। एक एक दो हज़ार चौबीस तक आपकी डेट्स भी यहाँ पे चालीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, चालीस साल से कम होनी चाहिए और इक्कीस साल से ऊपर होनी चाहिए। पाँच साल तीन साल का यहाँ पे छूट रहता है। क्लर्क के लिए बारहवीं क्लास पास मांगा गया है, वहीं सेक्शन ऑफिसर के लिए ग्रेजुएशन पास मांगा गया है। इसके अलावा ऑफिशियल इसकी वेबसाइट UIDAI है, वहाँ पर भी जाके इसके बारे में पूरी डिटेल्स आप चेक कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।